Hello friends, welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh और आज के इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि प्रतिदिन की सैर कितनी लाभदायक होती है हमारे लिए। But before starting this video we would like to say something to you. Please like and share this video and subscribe my channel Vatika Singh and don't forget to put on the notification bell so that you don't miss the upcoming video. तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। प्रतिदिन की सैर कितनी लाभदायक है हमारे लिए। मोटापा न केवल खूबसूरती का दुश्मन है, वरन अनेक रोगों का घर है। मोटापा विभिन्न रोगों को निमंत्रण भी देता है। मोटापा एक ऐसा रोग है जो बहुत प्रयत्न के बाद भी शायद ही पीछा छोड़े। खान पान, रहन सहन में थोड़ी सी लापरवाही मोटापे का द्वार खोल देती है हमारे लिए। इसके लिए आप अपने आचार व्यवहार, रहन सहन पर अंकुश लगाएं, बगैर छरहरे नहीं रह सकते। स्वास्थ्यप्रद क्रियाकलापों को हम अपनी दिनचर्या में शामिल कर ले तो मोटापे के जालिम पंजों से बचा जा सकता है। पहले नंबर पे मानसिक कार्य करने वाले व्यक्ति, अधिकारी जिनको पैदल चलने का काम कम पड़ता है, अक्सर मोटापे का शिकार हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति को खान पान का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। प्रतिदिन व्यायाम व सैर भी लाभदायक होती है। दूसरे नंबर पे सुबह शाम ताज़ा भोजन करें। समय व श्रम की बचत करने के लिए बहुत सी महिलाएं फ्रिज की बदौलत ढेर सारा खाना बना लेती हैं। समय व श्रम की बचत के और भी कई तरीके हैं, उन्हें आजमाइए। थर्ड नंबर पे बासी भोजन में पौष्टिकता अम पौष्टिकता जो है अमूमन पूरी तरह नष्ट हो जाती है। गरिष्ठ तेल, मसालेदार, खटाई युक्त भोजन से परहेज करें। इनसे मोटापे के साथ साथ अन्य बीमारियों की संभावना कई गुना बढ़ जाती है। पाँच चौथे नंबर पे भोजन चाहे हल्का फुल्का हो या गरिष्ठ, अपनी क्षमता के अनुसार ही ग्रहण करें। जितनी कैलोरी ग्रहण की है शारीरिक श्रम द्वारा उतनी ही खर्च भी करें। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो स्वास्थ्य के प्रति हेल्पफुल लगा हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करिए और आप हमारे इस वीडियो के वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे इस वीडियो को शेयर करिए ताकि यह वीडियो हमारा उन लोगों तक पहुंच पाए जो अपने स्वास्थ्य के प्रति ऐसी लापरवाही बरत रहे हैं, वे इन लापरवाही को बरतना कम कर दें और अपने स्वास्थ्य के प्रति ध्यान दें। तो अगर आप पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि हम जब भी कोई अपना नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द मिल जाएगी, जिससे कि आप हमारे आने वाले न्यू वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much for watching and subscribe my channel.